साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की हमारी साखी का विषय है पिता का प्यार। साध संगत जी कहते हैं कि बच्चे को सबसे ज़्यादा प्यार इस दुनिया में उसकी माँ करती है। माँ की ममता का मुकाबला और कोई नहीं कर सकता। लेकिन ये बात भी कहनी गलत नहीं होगी कि पिता का प्यार भी माँ की ममता से किसी मामले में कम नहीं होता। तो आज की ये साखी है कहानी एक पिता की, पिता के प्यार की, जिसे सुनकर आपकी आंखों से आंसू निकल आएंगे। ममता के लिए एक स्त्री होना ज़रूरी नहीं होता। बेटी के द्वारा अपने पिता पर लिखा गया निबंध, जिसे कहानी के शब्द रूपी मोतियों में पिरोया गया है। शहर के एक अंतर्राष्ट्रीय प्रसिद्धि के विद्यालय के बगीचे में तेज धूप और गर्मी की परवाह किए बिना बड़ी लगन से पेड़ पौधों की काट छांट में लगा था कि तभी विद्यालय के चपड़ासी की आवाज़ सुनाई दी, रामदास, तुझे प्रधानाचार्य जी बुला रही हैं। रामदास को आखिरी के पांच शब्दों में काफ़ी तेजी महसूस हुई। उसे लगा कि कोई ज़रूरी बात हुई है जिसकी वजह से प्रधानाचार्य जी ने उन्हें तुरंत ही बुलाया है। शीघ्रता से उठा, अपने हाथों को धोकर साफ किया और चल दिया प्रधानाचार्य के कार्यालय की ओर। उसे प्रधानाचार्य महोदय के कार्यालय की दूरी मीलों की तरह लग रही थी, जो खत्म होने का नाम नहीं ले रही थी। उसकी हृदय गति बढ़ गई थी। सोच रहा था कि उससे क्या गलत हो गया जो आज उसको प्रधानाचार्य महोदय ने तुरंत ही अपने कार्यालय में आने को कहा। वह एक ईमानदारी कर्मचारी था और अपने काम को पूरी निष्ठा से पूर्ण करता था। पता नहीं क्या गलती हो गई। वह इसी चिंता के साथ प्रधानाचार्य के कार्यालय पहुंचा। कहने लगा, मैडम क्या मैं अंदर आ जाऊं? आपने मुझे बुलाया था। प्रधानाचार्य महोदय की आवाज़ में कड़की थी, हाँ आओ और ये देखो। उनकी उंगली एक कागज़ पर इशारा कर रही थी। तो प्रधानाचार्य ने रामदास को कहा, पढ़ो इसे। तो रामदास ने कहा, मैडम मैं तो इंग्लिश पढ़ना नहीं जानता। उसने घबरा कर कहा। कहने लगा, मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ मैडम, अगर कोई गलती हो गई हो तो। मैं आपका और विद्यालय का पहले से ही बहुत ऋणी हूँ, क्योंकि आपने मेरी बेटी को इस विद्यालय में निःशुल्क पढ़ने की इजाज़त दी। मुझे कृपया एक मौका और दे दें, मेरी कोई गलती हुई है तो उसे सुधारने का। मैं हमेशा आपका ऋणी रहूँगा। रामदास बिना रुके घबराकर बोलता जा रहा था। प्रधानाचार्य ने टोका, तुम बिना वजह अनुमान लगा रहे हो, थोड़ा इंतज़ार करो, मैं तुम्हारी बेटी की कक्षा अध्यापिका को बुलाती हूँ। वे पल जब तक उसकी बिटिया की कक्षा अध्यापिका प्रधानाचार्य के कार्यालय में पहुंची, बहुत ही लंबे हो गए थे रामदास के लिए।
सोच रहा था कि क्या उसकी बेटी से कोई गलती हो गई, कहीं मैडम उसे विद्यालय से निकाल तो नहीं रही। रामदास की चिंता बढ़ गई। तो कक्षा अध्यापिका के पहुंचते ही प्रधानाचार्य महोदय ने कहा, हमने तुम्हारी बेटी की प्रतिभा को देखकर और परख कर उसे अपने विद्यालय में पढ़ने की अनुमति दी थी। अब ये मैडम इस पेपर में जो लिखा है उसे पढ़कर और हिंदी में तुम्हें सुनाएंगी, ध्यान से सुनना। तो कक्षा अध्यापिका ने उस पेपर को पढ़ना शुरू करने से पहले बताया कि आज मातृ दिवस था और आज मैंने अपनी कक्षा में सभी बच्चों को अपनी अपनी माँ के बारे में एक लेख लिखने को कहा। तुम्हारी बेटी ने जो लिखा उसे ध्यान से सुनो। उसके बाद कक्षा अध्यापिका ने पेपर पढ़ना शुरू किया। पेपर में लिखा था, मैं एक गांव में रहती थी, एक ऐसा गांव जहां शिक्षा और चिकित्सा की सुविधाओं का आज भी अभाव है। चिकित्सा के अभाव में कितनी ही माएँ दम तोड़ देती हैं बच्चों के जन्म के समय। मेरी माँ भी उनमें से एक थी। उन्होंने मुझे छुआ भी नहीं कि उनकी मृत्यु हो गई। मेरे पिता ही वो पहले व्यक्ति थे मेरे परिवार के जिन्होंने मुझे गोद में लिया। पर सच कहूँ तो मेरे परिवार के वे अकेले व्यक्ति थे जिन्होंने मुझे गोद में उठाया था। बाकी की नज़र में तो मैं अपनी माँ को खा गई थी। मेरे पिता ने मुझे माँ का प्यार दिया। मेरे दादा दादी चाहते थे कि मेरे पिता दोबारा विवाह करके एक पोते को इस दुनिया में लाएं ताकि उनका वंश आगे चल सके, परंतु मेरे पिताजी ने उनकी एक न सुनी और दोबारा विवाह करने से मना कर दिया। इस वजह से मेरे दादा दादी जी ने उनको अपने से अलग कर दिया और पिताजी सब कुछ ज़मीन, खेती बाड़ी, घर सुविधा आदि छोड़कर मुझे साथ लेकर शहर चले आए और इसी विद्यालय में माली का कार्य करने लगे। मुझे बहुत ही लाड प्यार से बड़ा करने लगे। मेरी ज़रूरतों पर माँ की तरह हर पल उनका ध्यान रहता है। आज मुझे समझ में आता है कि वे क्यों हर उस चीज़ को जो मुझे पसंद थी ये कहकर खाने से मना कर देते थे कि वह उन्हें पसंद नहीं है, क्योंकि वह आखिरी टुकड़ा होती थी। आज मुझे बड़ा होने पर उनके इस त्याग का महत्व पता चला। मेरे पिता ने अपनी क्षमताओं में मेरी हर प्रकार की सुख सुविधा का ध्यान रखा और मेरे विद्यालय ने उनको यह सबसे बड़ा पुरस्कार दिया जो मुझे यहाँ निःशुल्क पढ़ने की अनुमति मिली। उस दिन मेरे पिता की खुशी का कोई ठिकाना ना था। यदि माँ प्यार और देखभाल करने का नाम है तो मेरी माँ मेरे पिताजी हैं। यदि दया भाव माँ को परिभाषित करता है तो मेरे पिताजी उस परिभाषा के हिसाब से पूरी तरह मेरी माँ है। यदि त्याग माँ को परिभाषित करता है तो मेरे पिताजी स्वर्ग में भी सर्वोच्च स्थान पर हैं। यदि संक्षेप में कहूँ कि प्यार, देखभाल, दया भाव और त्याग माँ की पहचान है तो मेरे पिताजी उस पहचान पर खरे उतरते हैं और मेरे पिताजी विश्व की सबसे अच्छी माँ हैं।
आज मातृ दिवस पर मैं अपने पिताजी को शुभकामनाएं दूंगी और कहूंगी कि आप संसार के सबसे अच्छे पालक हैं। बहुत गर्व से कहूंगी कि ये जो हमारे विद्यालय के परिश्रमी माली हैं वो मेरे पिता हैं। और मैं ये भी जानती हूँ कि मैं आज की लेखन परीक्षा में असफल हो जाऊंगी क्योंकि माँ पर लेख लिखना था और मैंने पिता पर लिखा, पर यह बहुत ही छोटी सी कीमत होगी उस सब की जो मेरे पिता ने मेरे लिए किया। धन्यवाद। आखिरी शब्द पढ़ते पढ़ते अध्यापिका का गला भर आया था और प्रधानाचार्य के कार्यालय में शांति छा गई थी और इस शांति में केवल रामदास के सिसकने की आवाज़ सुनाई दे रही थी। बगीचे में धूप की गर्मी उसको कमीज़ तक गीला ना कर सकी, पर उसके पेपर पर बिटिया के लिखे शब्दों ने उस कमीज़ को पिता के आंसुओं से गीला कर दिया था। वह केवल हाथ जोड़कर वहां खड़ा था। उसने उस पेपर को अध्यापिका से लिया और उसे अपने हृदय से लगाया और रो पड़ा। प्रधानाचार्य ने खड़े होकर उसे कुर्सी पर बिठाया और उसे एक गिलास पानी देकर कहा, रामदास, तुम्हारी बेटी को इस लेख के लिए पूरे दस में से दस नंबर दिए गए हैं। यह लेख मेरे अब तक के पूरे विद्यालय जीवन का सबसे अच्छा मातृ दिवस का लेख है। हम कल मातृ दिवस अपने विद्यालय में बड़े जोरों शोरों से मना रहे हैं और इस दिवस पर विद्यालय एक बहुत बड़ा कार्यक्रम आयोजित करने जा रहा है। तो विद्यालय की प्रबंधक कमेटी ने आपको इस कार्यक्रम का मुख्य अतिथि बनाने का निर्णय लिया है। यह सम्मान होगा उस प्यार, देखभाल, दयाभाव और त्याग का जो एक आदमी अपने बच्चे के पालन के लिए कर सकता है। यह सिद्ध करता है कि आपको एक औरत होना ज़रूरी नहीं है एक पालक बनने के लिए। साथ ही यह अनुशंसा करता है उस विश्वास का जो विश्वास आपकी बेटी ने आप पर दिखाया। हमें गर्व है कि संसार का सबसे अच्छा पिता हमारे विद्यालय में पढ़ने वाली बच्ची का पिता है, जैसा कि आपकी बिटिया ने अपने लेख में लिखा। रामदास, हमें गर्व है कि आप एक माली हैं और सच्चे अर्थों में माली की तरह न केवल विद्यालय के बगीचे के फूलों की देखभाल की, बल्कि आपने इस घर के फूल को भी सदा खुशबूदार बनाकर रखा, जिसकी खुशबू से हमारा विद्यालय महक उठा। तो क्या आप हमारे विद्यालय के मातृ दिवस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि बनेंगे? रो पड़ा रामदास और दौड़ कर बिटिया की कक्षा के बाहर से आंसू भरी आंखों से निहारता रहा अपनी बेटी को। साध संगत जी, तो ये था एक पिता का प्यार, एक पिता की ममता। ममता के लिए केवल माँ एक स्त्री होना ज़रूरी नहीं, पिता भी अपने बच्चे के लिए पूरी ममता लुटा सकते हैं। अगर आज की ये साखी अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आप सभी से फिर से मुलाकात होगी नई साखी के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना धन nirankar ji.